हेलो फ्रेंस, तादेस किचें क्लब में आपका स्वागत है आज में लेकर रही हूँ बॉंटी बार की रेसिपी तो फ्रेंस वैसे तो आपने बाहर से बहुत बार बॉंटी बार लाकर खाई होगी लेकिन आज हम उसी Bonti-Bar को घर पर बनाएंगे और उसका मज़ा लेंगे तो फ्रेंस इसे बनाना बहुत ही आसान है बहुत ही कम ingredient में बहुत ही जल्दी ये बनकर तयार हो जाती है तो चलो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लेते हुए जल्दी से इसे बनाना स्टार्ट करते हैं गैस के उपर मैंने एक पैन ले लिया है और उसमें हम डालेंगी एक कप दूद तो यहाँ पर आप दूद कोई भी यूज़ कर सकते हो दूद डालने के बाद अब हम इसके अंदर डालेंगे आदा कप जितनी चीनी तो मैं यहाँ पर इसे डाल देती हूँ इतनी चीनी यहाँ पर इनफ है फिर भी आपको मीठा कम ज़्यादा पसंद हो तो उस हिसाब से आप इसे एड़्जर्स कर सकते हो तो चीनी दूद में अच्छे से गुल जाए तब तक हम इसे गरम कर लेंगे तो यहाँ पर चीनी अच्छे से दूद में घुल गई है तो अब हम इसके अंदर डालेंगे सुखे नारियल का बुरादा तो मैंने यहाँ पर लिया है डेड़ कप जितना सुखे नारियल का बुरादा तो मैं इसे इसके अंदर डाल देती हूँ और डालने के टाइम आप गैस की फ्लेम जो है वो लो रखिएगा और अब हम इसे अच्छे से दूद के साथ मिक्स कर लेंगे सुखे नारियल का बुरादा आपको मार्केट में कोई भी ग्रोशे शॉप में बहुत ही आसानी से मिल जाएगा तो इसे अच्छे से मिक्स करते हुए जब तक इसका सारा दूद जल जाए और यह थोड़ा सा ड्राइ टैक्स्चर वाला हो जाए तब तक हम इसे और गरम कर लेंगे तो यहाँ पर आपको गैस की फ्लेम मेडियम फ्लेम पे ही रखनी है और अब हम इसे अच्छे से इस तरीके से मिक्स कर लेंगे तो फ्रेंट्स देखिए कि यह थोड़ा सा ड्राइ हो चुका है मैंने इसे तीन मिनिट के लिए पका लिया है लेकिन अभी भी मैं जे थोड़ा सा दूद का हिसा लग रहा है तो मैं इसे और दो मिनिट के लिए पका लेती हूँ तो फ्रेंट्स आप इस बंटी बार को घर पे बहुत ही आसानी से बना सकते हो और आप इसे कोई भी त्योहर में या फिर कोई भी बड़े पार्टी में या फिर रक्षा बंधन पे आप इसे बहुत ही आसानी से घर पे बना सकते हो और सभी को बहुत ही पसंद भी आएगी तो फ्रेंट्स आप देखें कि दो मिनिट मैंने और इसे पका लिया है और अमारा जो टेक्शर है वो एकदम ड्राइ हो चुका है तो अब मैं गैस को बंद कर देती हूँ और इसे हम थोड़ा सा थंडा होने देते है तो फ्रेंट्स देखें कि मिश्रन जो है वो थोड़ा सा थंडा हो चुका है तो अब हमें जितनी साइज की बार बनाने है उस हिसाब से हम मिश्रन को हाथ में लेंगे और इसे शेप देंगी तो यहाँ पर आप कोई भी अपने हिसाब से शेप दे सकते हूँ तो मैं हाँ पर इसे rectangle shape में बना रही हूँ तो friends आप ध्यान रखे कि जो mission का texture है वो बस इस तरीकी का होना चाहिए जिसे हम हाथ में लेकर आसान इसे कोई भी shape दे सके तो देखे friends मैंने हाथ से ही इसे अच्छे से shape दे दिया है तो बहुत ही आसान है इसे बनाना तो इसी तरीके से सारे rectangle shape में मैंने इस पार को तयार कर लिया है तो यहाँ पर मैंने थोड़े से इस shape में और थोड़े से square shape में बना लिये है आप कोई भी एक shape में भी इसे बना सकते हो तो अब हम आगे की process कर लिए और हाँ यह अच्छे से set हो जाए उसलिए हम इसे 10 से 15 मिनिट के लिए freeze में रख देते हैं आप चाहो तो इसे room temperature पे भी set कर सकते हो तो फ्रेंट्स यहाँ पर मैंने गरम पाने ले लिया है और उसके उपर हम रखेंगे एक ball और बॉल के अंदर मैंने लिये है करीबं 1,500 ग्रम जितनी milk compound chocolate आपके पास milk compound chocolate ना हो तो आप इसके जगह पे dark compound chocolate का भी use कर सकते हो या फिर कोई भी dairy milk chocolate का भी use कर सकते हो तो इसे हम अच्छे से इस तरीके से milk कर लेंगे फ्रेंट्स देखी एक भी chocolate का टुकड़ा नहीं रहना चाहिए थोड़ा बहुत रह गय जो है वो अच्छे से milk हो चुकी है तो चौकलेट अच्छे से milk हो चुकी है तो अब मैं आपको दो बाते खास बताती हूँ जिसे आप बहुत ही ध्यान रखेगा एक बात यह कि directly आप चौकलेट को milk करने के बान तुरंत ही इसके अंदर जो हमने मिश्रन रेडी किया है उसे हो जाएगा तो अब हम कोटिंग स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर हमने जो मिश्रन को सैट होने के लिए फ्रेज में रखा था वो अच्छे से सैट हो चुका है देखिए तो अब हम इसके उपर इस तरीके से चौकलेट डालते इसे अच्छे से कोट कर लेंगी तो यहाँ अब हम इसे रख देंगे एक प्लेट के उपर तो यहाँ पर मैं एक प्लेट ले ली है और उसके उपर रखा है बटर पेपर जिससे यह जम जाने के बाद बिल्कुल भी चिपके ना आपके पास जो बटर पेपर ना हो तो आप सिल्वर फॉल पेपर का भी यूज कर सकते हो तो अब हम इस तरीके से वन बाई वन सभी चोकलेट को इस तरीके से कोट कर लेंगे और इसके उपर रख देंगे आपको बीच में लगे कि चोकलेट जो है वो थोड़ी सी ठंडी हो चुकी है तो वापस से आप इसे थोड़ा सा डबल बॉयलर की मदद से गरम कर लीजेगा और फिर कोट कीजिएगा तो अब हम इसे 30 मिनिट के लिए फ्रेज में सेट होने के लिए रख देते हैं 30 मिनिट के बाद आप देखे फ्रंस चोकलेट बहुत ही अच्छे से सेट हो चुकी है तो आप देख सकते हो कि इसके आसपास में जो एक्स्रा चोकलेट लगी हुई है इसे हम कट कर लेंगे बहुत ही आसाने से कट हो जाती है और हाँ मैं आपको बता देती हूँ कि मैंने आगे आगे आपको वीडियो में बूला था कि बहुत ही गरम चोकलेट के अंदर आप इस मिश्रान को मट डालिएगा इसे क्या होगा मैंने इसे गरम चोकलेट के अंदर तो कोई बात नहीं बस ध्यान रखिएगा यहां पर मैं आपको एक बार को कट करके भी दिखा देती हूं बहुत आसान इसे यह कट हो जाती है और जैसे बाहर मिलती है वैसी ही बॉंटी बार घर पर बहुत ही आसान तरीके से बनकर तैयार है तो इन त्योहर में आप इसे दिह में लिंगी तब तक किलिए बाबाई